तो आप सभी का स्वागत है चौथे जो हमारा आज सेशन है नौवल रीडिंग का तो चले शुरू करते हैं उसके पहले आप सभी को अपना ध्यान रखना है कोविड-19 जैसे सभी को पता है के इसे बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं तो हम लगबग पीक पे हैं तो अपने आपको जितना सुरक्षित कर पाएंगे तो इतनी चीज़े बाकी लोगों के लिए भी बहतर रहेंगी तो नौवल का नेम मैं फिर से बता देता हूं हमारा परपस का इसको पढ़ने का है कि हमारा परपस है लर्निंग एंग्लिश थू रेडिंग नॉवल्स है ना चाहिए वह स्पीकिंग हो ग्रैमर हो वकाबलरी हो डेली उससे सेंटेंसे हो डेली यूज वर्ड्स हो इन सभी को हम इसमें सीखते हैं और डेटेल्ड मैनर में हैं और साथ में हम आपको वर्ड वर्ड एक्सप्रें करते हैं क्या क्या जो सारी चीजे इसमें इंपॉर्टन हो सकती सारे में बताता हूं तो चले एक शुरू करते हैं तो कल हमने देखा था कहां तक देखा था कि जो अमर्दीफ हैं जिनके बारे में बताया जा रहा है वो एरपोर्ट है जो चंडीगड का उसे बाहर निकल कर आए हैं और काफी ठंड थी तो वही जो लास्ट सेंटेंस हमारा क्या था कि इट वोज दाट कोल्ड और ये फोट ठंड थी इसके यहां तक हमने कर डिसकस कर लिया था पढ़ा था आज चली स्टार्ट करते हैं तो आज लिखा वब कि एड़ी एग्जिड दोर तो वही एग्जिड दोर पर क्या था दक इंस्टांट एग्जिड दोर एड लिखा हुआ है तो मतलब लिए वगिर आता हो तो वहां पर आप एड़ का इस्तिमाल करों के आड़ दे डूर ना कि on the exit door होगा the constant announcements the constant announcements का मतलब announcements मतलब वही जो घोश्राएं होड़ती रहती है जो प्लेटफॉर्म चाहिए आपका एरपोर्ट हो हर जगे announcements होते constant लगा था एक interval पर रहने लगा था जो announcements हो रहे थे the honking taxis taxis honking का मतलब आवाज करती हुई taxis the crazy relatives crazy का मतलब पगलाए यहना कि इतने दिनों के बाद कोई आ रहा होगा तो उस लिए परिशान एकदम हां की पाहें फैलाएं कि हां किसी पीतारा से आए तो गहले मेले हैं तो वह एकदम परिशान से crazy relatives and just imagine आप जो मैं कहानी बताता जा रहा हूं अगर आप थांसे इसको सुनते हैं तो आप English भी सीख रहे साथ में आप आप रिखा चित्रण आपके सामने हो रहा है है न की चीज़ें आपके सामने एकदम दिख रही हैं कि picture images बन रही हैं आप इमेजिन कर सकते हैं प्रेजर रेलेटेव श्कूर्स मांसे साफ पैसेंजर्जर जहना मांसे का मतलब कि जो संख्या थी पैसेंजर्जर्स की ओल उंस अभी ने क्या किया में एक टाक्सी की आवाज आ रही थी पगलाए जो रेलेटेवस थे और दो लोग थे पैसेंजर्स थे इन सभी ने उस माहोल को एक दम नोजी बना दिया था आवाज भरा बना दिया था तो यहां तक हमने देखा आगे देखते हैं और फ्यू टैक्सी ड्राइवर्स और फ्यू ने इस्तेमाल किया इसके पहले भी हम चर्चा कर चुके हैं मैंने बताया है आपका जैसे यहां पर आफ प्रफ लिखा हुआ है यहां से स्टार्ट करते यह इसी तरह से यहां पर होता है यहां पर अला यहांस लिटल होता है ऐह न्यकका मतलब संस में कंके संस में लिया जाता तो करें और data Der लेना लए चारो तरप से तो कुछ टैक्षी डराइवरज ने क्या किया था घेर लिया था किसको अमर्दीब को वैसे बश्यीन का मतलब होता है को आरमी चिसी को घ्ट इताब वहाँ पर इसका इस्तेमाल किया जाता है तो कुछ टैक्सी डिराइवर्स ने उनको घेर लिया था अमरदीब को offering him, him का मतलब अमरदीब को offering का मतलब offer कर रहे थे अब paid ride, ride नहीं paid ride, मतलब की paid ride कर रहे थे कि आज हम बोल रहते हैं कि हमारी टैक्सी में बैठ चाओ, इसका offer दे रहे अमरदा हासल बाशल है, हासल बाशल का मतलब होता है कि एकदम वही जल्दबाजी में है न, तो हासल बाशल में क्या हुआ कि of getting a passenger, तो मतलब कि सब drivers परेशानते कि भाई किसको कौन सा passengers मिल जाए, आप imagine करो, आप station से बाहर आते हैं, तो कितने सारे आपका back चीनने लगते हैं, गटेगा passenger, one of the drivers, देखो यह expression याद रहे है, grammar point of view से, one के मतलब कि बहुत सारे जो drivers थे, उनमें से एक driver नहीं, almost लगभग, लिफ्टेड, लिफ्ट का second form में, lifted का मतलब उठाना, his bag, और उसका, his bag का मतलब अमर्दी का bag and asked और पूछा, मतलब कि उनमें से एक driver नहीं, अमर्दी का bag उठाया और बैग उठा लिया तो पूछा, कि कित्थे जाना है पाजी, वहाँ पर कहाँ पर हैं, कि चंडी गड में है, तो पंजाबी देखने को मिलती, तो उसने पूछा कित्थे जाना है पाजी, कि कहा जाना है, आपको ऐसा उसने बोला है, हाँ, English में बोले, तो where do you want to go पाजी, मुला जाता है, यह हो गया, अचलते हो के अगे, आगे इनों इतना तो हो गया, आगे देखते हैं, तो यह तो ड्राइवर का डियक्षण था, अब र्यक्षन देखते हैं, अब मर्धीप, quickly, quickly जो आपका है, हना, रिटा रिटालियेटMe, यहाँ पर verb है, और वहाँ और उसक रिस्पॉंस किया तुरंद ही जवाब दिया बाई स्नाचिंग लगेज बैक फ्रॉम हिम ना कि छीन करके इस लगेज अपना जो लगेज था बैक फ्रॉम उससे हैं जो रिटालियेट वर्ड है यह रिटालियेट वर्ड आया था जब पुल्वामा अटेक हुआ था तो जब उ चेहरे का जो हाव होता है उसको बूलते है करें इस इस हाव से फिर पास्ट इंडाफनिट आया उसने इशारा किया इस डिस अग्रिमेंट वो क्या अपनी असामती जता रहा था इसे टूटेका कैप मतलब की अगर आपको यहां पर आया है आपका बैग लिया और आपने उस देखते हैं he then made his way out of the gathering आप फिर पास्ट इंडाफनिट देखो आगा है he then और तब उसके बाद made his way अपना रास्ता बनाया मतलब कि चल दिये मेंक का सेंड फहर में पास्ट इंडाफनेट आउट अप धायदरिंग जो भीड़ों पर गैदरिंग थी उससे क्या हूआ हना कि निकला वहां से एक गैधरिंग और यकॉलोकेशन देखो देको आपको फादिली गैदरिंग होती है ना कि लोगी कठ्ठा होती तो उसको फैम भी हैड होता है और आयमजी फॉर्म हाविंग होता है तो ही हैड मतलब इन वन हैंड एक हाथ में क्या था ही है इस फेवरेट एकॉनमिक टाइम इस अमर दीब के एक हाथ में उसका फेवरेट जो एकॉनमिक टाम था वो था आदी भरी होई अब जैसे आप ने बुला जाहों आदी भरी हुई को चाय चाय का कप लें तो हाफ फिल्ड मिनस कप अफ ती यह आप बोल सकते हैं फिल्ड बॉर्टर बाटल हना वाल इंद आदर हील्ड द ड़ यहांडल का सिगण फॉर दूसरी हात मी क्या पकड़े है था दे हैंडल ओफ इस वी बैक जो उसके पहियों वाला वाला बैक था उसका हैंडल पकड़े हुए था विच देखो जो विच यहाँ पर आए यह relative pronoun है न ही रोल्ड रोल्ड का मतलब घुमाना in tandem with his walk tandem का मतलब होता है क्रम सा क्रम में order में जैसे आगे-आगे वो चल रहा था उसके पीछे-पीछे उसी क्रम में बैग चल रहा था न तो tandem का मतलब है क्रम में with his walk अपने walk के साथ कहने का मतलब है कि जैसे आप पीछे ट्रॉली बैग है उसको लेके चलते हो तो आगे-आगे आप जार पीछे-पीछे बैग भी उसी क्रम में आ रहा है न आगे देखते ही आगे कर देखें इन्होंने बोला कि फिर पास सिनफनेट देखवा गया कहा तक यह प्रापोजीशने टिल है तो उन्होंने यह प्रावड भीड नहीं थी दूवर्ड होते एक होता है मॉब मॉब एक परपट से इकठा होती है मान लोग किसी को मारने के लिए हो इसलिए मॉब लिंचिंग होता है ना क्रावड का मतलब होती रैंडम इकठा हो जाते तो कहरें वहाँ पर ज्यादा भीड नहीं थी दूप्लेस वोस काम काम का मतलब शान्त था वहां का जो माहोल था ए मतलब वह दर लाइन ऑफ टॉल लैंप पोस्ट लैंप पोस्ट का मतलब क्या होता कि जो रोड जो गार्डन में या रोड के किनारे लाइन लाइन में वह जो लैंप स्ट्रीट लाइट लागा दी जाती हूं उच्छे खंबों पर तो उसी के नीचे वह खड़े हुए है ना धेर इस्टुड इसस्कोर्स ऑफकर्स इसकोर्स का मतलब भारी कि सकाई सारी संख्याओं बोफ से जयादे शजयाओं में वह पर गार्डियां खड़ी थी स्टैंड का सेकंडल फॉर्म इस्टुड आया है तो घाडियां वह बहाँ पर खड़ी थी अमर्दी पास्ट हीज ब जो बैक पोर्शन था पीछे वाला मितलब बैठ गया अगेंस्ट दा बॉनेट ऑफ फस्ट कार इन दा सीरीज तो जो लाइन लाइन गाडिया खड़ी थी उन्हीं में गया और वहां पर जाके खड़ा हुआ अपने जो बैक पोर्शन था उस गाड़ी के ऊपर रख दिया बना उसलिट इस एवड बना एक्सपोजर जो हमारे चंटल का नाम है English Explode विशाल तो एक्सपोज का मतलब उता है इक्सपोजर और इसी से एक्सपोज मिला है ना तो पूर खुला हुआ पार्ट था न तो जैसे मेरे चैनल का मिनिन है कि आपको English एक्दम घॉर मेल दे ना ऐ इसा देन दा एक्स्पोज पार्ट साफ इस बाड़ी उसके जो खुलेवे पार्ट थे उसकी बाड़ी के हैड़ टॉंड कूल और वो क्या हो गए थे ठंडे हो गए थे ठंडे पढ़ गए थे थे ब्लेश्ट थे नीउस्पेपर से फास्ट इनाफन्ट ब करें इससिंगर लागै बाबर ऑर बार जी प्लेश्ट रखेंपर अंड़ बॉन्ट नहीं क्या किया चिह नो का अग्शन और कॉडिनाट बाटल ऑट्र बॉर इट रख तो प्रिवेंट प्रिवेंट का मतलब रोकने के लिए इट मतलब नीजपेपर को फ्रॉम फ्लाइंग आफ उड़ने से हैं विद्द विंड मतलब हवा चले चल रही थी तो इस वदे से उड़े ना उड़े तो जनरल हम क्या करते हैं कि बॉट्ल उठा करके उसी नीजपेपर के ऊपर रख देते हैं ताकर क्या हो की इटेल में बता रहे हैं और देख राता इन शबून रहा था मतलब कि कोई आए ही रब्ड हीज कोल्ड पाम्स अगेंस एच अधर हम क्या करते ठंडियों में अपने हाथ जो हता हाते ली होते एक उसरे के अगेंस रगड़ते हैं ब्रीथ आउट अपफ वार्म एर टू वाम अप दिम और क्या करते हैं और मुह से एक दम हवा छोड़ते हैं गरम-गरम जो हाथों में ताकि हाथ क्या हों गरम हो जाए वहीं इसने भी किया है ना सकंड लेटर सेकंड सेकंड लेटर को समय के बाद क्या हुआ हिप पुल्ड आउट हीज सेल फोन अपना सेल फोन निकाला फ्रॉम दा पॉकेट से औस जीन्स जीन्स के और स्विच्ट इट उन्ट तो मेक कॉल करने के लिए आप मेक कॉल भी इस्तेमाल कर सकते हैं और इन्होंने क्या बोला यहां पर खाड़ा ता उसके बारे में जगे में बताता रहा आफ ते प्लेस ही वास हना और उनके सामने एक गाड़ी आके गाड़ी रूख गई है ना राम जी किसी ने बोला कि राम जी करके बोला आवाज इनका नाम लिया और जैसे ही गाड़ी का गेट खुला तो अगले दिन हम देखेंगे कि कौन आया है उनके मतलब किसने इनका नाम बोलाया मतलब राम जी करके बोला आप देखते हैं कि राम जी ये कौन है क्या नहीं हम कल देखेंगे है ना तो आज यहीं पर खतम करते ही है ना नहीं तो स्टाशन लंबा हो जाएगा तो चलिए आज यहीं रखते हैं तब तक के लिए अपना ध्यान रखें बाबाई टेक केर सेशन पसंद आया हो तो आप लाइक और सब्सक्राइब कर सकते हैं